सुनिल अरोडा, PGT कमेश्टरी, गोवर्मेंट हाई स्कूल, समलेडी डिस्टिक्ट पंचकुला, हरियाना में कार्यत, एक पहेतरीन समर्पित लेक्चरर, चीहा, सरकारी स्कूल में किस प्रकार से एक्सपेरिमेंट बेस्ट लर्निंग हो सकती है, साइंस ट्रीम में इसका सबस और उधान परस्तूत करते हैं, सुनिल अरोडा जी, नवदगरानती मोटिवेटर, इनके लगातार वीडियो हम देखते रहेंगे, किस प्रकारी बच्चों वो तयार करवाते हैं, और नवदगरानती देखते रहें, इनका मर्गरसन हमें मिलता रहेगा, आज हम देखेंगे एक बच्ची को जो इलेक्ट्रो केमिकल सेल का पर्जेंटेशन आपके सामने देगी, नाइंध क्लास के लड़की, देखिए पर्जिए एक होपर, तो अब देखें सबसे पहले हाँ, आप को सोडीन खॉराइट जल में खुले लीए, यह देखिए मैने इस और सोडीन खॉराइट इसमें डाल दिया है, फोल भी कर वें, आपको फार से बटार, आपको अना सोडीन खॉराइट जल में खुलेंगे, अब हम दूसरे पीटर मेटिया से इकद रहे हैं, इसमें भी एक हुझ जाएगा और ये खुल गया है, बिल्कु रश्ट में फिर हम जिंक की प्लेट को खादर एक उसमें डालेंगे और फिर दूसरे कॉपल की प्लेट को खादर इसमें डालेंगे ये देखिए, ये इसमें डाल गये हैं, अब मैं इनको मल्टी मिटर से त्रेक्ट करूंगा और फंग विभांतर इसमें कितना आ रहा हैं ये चेक करेंगे ये देखिए, हमें विभांतर बिल्कुल 0 आ रहा है ये दि मैं इसके अंदर जंपर डाल देते हूं तो क्या होगा ये देखिए, हमारे विभांतर कितना आ गया, 0.82 यानकी 0.8 गोई ये दि मैं इस जंपर को निकाल देती हूं तो रेडिंग फिर 0 आ जाती है तो इसका मतलब है, ये जिंपर होगे कॉपल, इससे हमें बता चलता है इसके फिर नोडरी क्योंतर की दालते हैं, तो विभांतर पैदा होता है तो जो जंपर है ये इसमें विभांतर पैदा करता है जिंक, जिंक में, तुको ंटेशन होती है ये लौस ओव एक्ट्रोन, ये रेनावेश्स्टमें यह देखिए इस प्रकार हमारा जो यह है अब मैं इसमें फिर से डाल के दिखा देते हूं आपको यह देखिए आ रही है अब हम इसको कर देते हैं इस प्रकार मेरा वीडियो सेल पन जाता है